नमस्कार आदाब, मैं हूँ अदिति।
और मैं हूँ प्रवीण। आप सभी का स्वागत है NewsClick के शो डेली राउंडअप में। आइए देखते हैं आज की क्या है विशेष खबरें। दिवाली के बाद दिल्ली-एनसीआर की आबो हवा बिगड़ी। पश्चिम बंगाल में ईंट भट्टों पर लगा ताला, मजदूर संकट में। यूपी के कानपुर में जीका वायरस का प्रकोप। देश में 24 घंटों में कोरोना के बारह नए मामले। जिसका अंदेशा था वही हुआ। दिवाली के बाद दिल्ली-एनसीआर की आबो हवा बिगड़ गई है। प्रतिबंध के बावजूद दिल्ली राष्ट्रीय राजधानी क्षेत्र में दिवाली पर खूब पटाखे जलाए जाने के बाद शुक्रवार को सुबह घने कोहरे की मोटी परत छाई रही, जिसके कारण कई हिस्सों में निवासियों को गले में जलन और आँखों में पानी आने की दिक्कतों से जूझना पड़ा। दिल्ली के पर्यावरण मंत्री गोपाल राय ने शहर में वायु गुणवत्ता बिगड़ने के लिए पटाखे और पराली जलाए जाने के जिम, को जिम्मेदार ठहराया। उन्होंने इसके लिए भाजपा को भी जिम्मेदार ठहराया और कहा कि कुछ लोगों ने खास मकसद से पटाखे जलाए हैं। प्राधिकारियों ने बताया कि शुक्रवार को पराली जलाए जाने से उठने वाले धुएँ के कारण हालात और बिगड़ सकते हैं। दिल्ली में 33 वायु गुणवत्ता निगरानी केंद्रों में से 33 ने AQI गंभीर श्रेणी में दर्ज किया। पड़ोसी शहरों जैसे नोएडा, ग्रेटर नोएडा, गाजियाबाद, गुरुग्राम और फरीदाबाद में वायु गुणवत्ता शुक्रवार को सुबह गंभीर श्रेणी में दर्ज की गई। केंद्रीय प्रदूषण नियंत्रण बोर्ड के अनुसार फेफड़ों को नुकसान पहुँचाने वाले महीन कण यानी पीएम 2.5 की 24 घंटे की औसत सांद्रता बढ़कर शुक्रवार को सुबह 9 बजे 410 माइक्रोग्राम प्रति घन मीटर हो गई, जो 60 माइक्रोग्राम प्रति घन मीटर की सुरक्षित दर से करीब सात गुना अधिक है। पीएम 10 का स्तर शुक्रवार को सुबह करीब 5 बजे 500 माइक्रोग्राम प्रति घन मीटर के आंकड़ों के पार कर गया और सुबह 9 बजे यह 511 माइक्रोग्राम प्रति घन मीटर था। अब रुक करते हैं पश्चिम बंगाल का, जहाँ ईंट के भट्टे में काम करने वाले करीब एक लाख मजदूरों के सामने बेरोजगारी मुँह बाय खड़ी है। आपको बता दें कि 24 परगना ज़िले के बशीरहाट इलाके में मौजूद कई ईंट भट्टे के मालिकों ने अपनी यूनिट को आकस्मिक बंद करने का ऐलान कर दिया। इलाके में बहती इच्छामती नदी के किनारे करीब डेढ़ सौ ईंट के भट्टे मौजूद हैं और हर भट्टे में कम से कम साढ़े तीन सौ से चार सौ मजदूर कार्यरत हैं। अब इन सभी मजदूरों के सामने अपने भविष्य की सुरक्षा को लेकर सवालिया निशान खड़ा हो गया है। भट्टा मजदूरों के बीच काम कर रहे centre of Indian trade unions का कहना है कि मजदूरों को केवल 5000 से या 6000 के बीच मासिक मजदूरी दी जाती है, जो कि राज्य सरकार द्वारा घोषित न्यूनतम वेतन दर से काफी कम है। और तो और इन मजदूरों को प्रोविडेंट फंड या बाकी वैधानिक लाभ से भी महरूम रखा जाता है। मालिकों का दावा कि जरूरत से ज्यादा ईंट के उत्पादन और त्योहार के समय आई बिक्री में कमी के कारण वे भट्टे बंद करने को मजबूर हैं। हालाँकि सीटू ने इसे सरासर झूठ बताया है।
बीते मंगलवार यानी 2 नवंबर को इन मजदूरों ने 24 परगना जिला प्रशासन के दफ्तर के बाहर रोष प्रदर्शन किया और अपनी आठ मांगों के साथ साथ भट्टे खोलने का भी आग्रह किया। उनकी प्रमुख मांग है कि उनके न्यूनतम वेतन को बढ़ाकर अठारह हजार रुपए प्रति माह किया जाए। अब बाकी की दो खबरों के लिए हम जुड़ते हैं अदिति से।
कोरोना और डेंगू के दौर में कानपुर जीका वायरस से त्रस्त होने लगा है। कानपुर में 30 और लोग जीका वायरस से संक्रमित पाए गए हैं। इसके साथ ही जिले में जीका वायरस के मरीजों की संख्या बढ़कर छियासठ हो गई है। जिला अधिकारी विशाख जी अय्यर ने शुक्रवार को बताया कि जिले में जीका वायरस के संक्रमण का पहला मामला 23 अक्टूबर को सामने आया था, जब भारतीय वायुसेना के एक अधिकारी इसकी चपेट में आए। तब से अब तक यहां संख्या बढ़कर छियासठ हो गई है। वायुसेना केंद्र के आसपास के इलाकों में लोगों के नमूने एकत्र किए गए थे, जिन्हें जांच के लिए लखनऊ के किंग जॉर्ज चिकित्सा विश्वविद्यालय भेजा गया था। उन्होंने बताया कि स्वास्थ्य विभाग के अधिकारियों के को निगरानी और वायरस की जांच के लिए घर-घर जाकर नमूने लेना सुनिश्चित करने के लिए आदेश दिए गए हैं। यह वायरस भी मच्छरों से फैलता है। अब आखिर में कोरोना अपडेट। केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्रालय द्वारा जारी ताज़ा आंकड़ों के अनुसार देश में पिछले 24 घंटों में कोरोना के बारह नए मामले दर्ज किए गए हैं। इसके अलावा कोरोना से बीते दिन 221 मरीजों की मौत हो चुकी है। अब तक देश भर में कोरोना से पीड़ित 12,165 मरीजों को ठीक भी किया जा चुका है। इस तरह देश में एक्टिव मामलों की संख्या बढ़कर शून्य दशमलव चार तीन फीसदी यानी लगभग एक लाख अड़तालीस हजार हो गई है। गौर करने वाली बात यह है कि देश में कोरोना वैक्सीन की अब तक लगभग एक अरब सात करोड़ वैक्सीन की डोज दी जा चुकी है, जिनमें से लगभग पाँच लाख पैंसठ हजार वैक्सीन की डोज पिछले 24 घंटों में दी गई है। आज के डेली राउंडअप में बस इतना ही।
NewsClick के यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें, साथ ही देश और दुनिया के अन्य खबरों के लिए हमारी हिंदी और इंग्लिश वेबसाइट भी जरूर देखें। फेसबुक, ट्विटर और इंस्टाग्राम पर हमें फॉलो करें। न्यूज़ क्लिक देखने के लिए शुक्रिया।